भारतवर्ष एक भाग्यवान देश है और यहाँ के रहने वाले लोग भाग्यशाली हैं। इतनी भौगोलिक विविधता अन्य किसी देश में नहीं है और यहाँ की इन वनस्पतियों का प्रयोग करके आप चाहें तो हमेशा स्वस्थ रह सकते हैं। हमारी खुद की कोशिशें हमारे शरीर को स्वस्थ रखने में मदद करती हैं। यदि हम अपने खान पान का उचित ध्यान रखें तो हमेशा हेल्दी रह सकते हैं और ऊर्जावान बने रह सकते हैं। अगर आप भी अपनी सेहत को सेहतमंद रखना चाहते हैं तो सुबह सुबह इस फल का सेवन चालू कर दें। आंवला एक फल देने वाला वृक्ष है। यह करीब 20 फीट से लेकर 25 फुट तक ऊंचा होता है। यह हिमालय समेत समस्त भारत में आसानी से पाया जाता है। संस्कृत में आंवला को अमृता, अमृत फल, अमलकी और panchrasa कहा जाता है। अंग्रेजी में इसे इंडियन गूजबेरी कहा जाता है। प्राचीन आयुर्वेदिक शास्त्रों में आंवला को शारीरिक अवनति को रोकने वाला, कल्याणकारी और युवा अवस्था को बनाए रखने वाला, माता के समान रक्षा करने वाला कहा गया है। आयुर्वेद में छह प्रकार के रसों का वर्णन है और आंवला के फल में पांच रस पाए जाते हैं, जो कि इस प्रकार हैं। ये मीठा होता है, कसैला होता है, तिक्त होता है, कड़वा होता है, अम्लीय और खट्टा। ये पांच रस इसमें पाए जाते हैं। इसीलिए आयुर्वेद में आंवला को panchrasa कहा जाता है। आयुर्वेद में आंवला को रसायन माना है। इसको खाने से आयु में वृद्धि होती है। हमें प्रतिदिन आंवला को किसी न किसी रूप में ज़रूर इस्तेमाल करना चाहिए। आंवला एक ऐसा फल है जिसे गर्म करने अथवा सुखाने के बाद भी पोषक तत्व नष्ट नहीं होते हैं। दुनिया के सभी फलों के मुकाबले में आंवला में कई गुना ज़्यादा विटामिन सी पाया जाता है। आंवला के बाद अमरूद ही एक ऐसा फल है जिसमें विटामिन सी सबसे ज़्यादा पाया जाता है। तो चलिए देर न करते हुए आपको आंवला के कौन-कौन से फ़ायदे हैं वो आपको बताते हैं। आंवला में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट मेटाबॉलिज्म को बढ़ावा देते हैं, जिसके कारण शरीर की कार्य करने की क्षमता में वृद्धि होती है, यानी हमारा स्टेमिना बढ़ता है। आंवला शरीर को भरपूर ताकत देता है। आंवला में अत्यधिक मात्रा में विटामिन सी पाया जाता है। जाड़े के दिनों में यदि आप सुबह-सुबह एक से दो आंवले के फल का सेवन करते हैं तो आपको ठंड से निजात मिलती है। मौसमी रोग, सर्दी, कफ, खांसी होने का खतरा बहुत कम हो जाता है। आंवला का सेवन प्रातःकाल करने से रक्त में बढ़ा हुआ एसिड कम होता है, खून की गंदगी साफ होती है, स्किन में कसाव आता है और साथ में निखार भी आता है। आंवला का सेवन लीवर के लिए परम हितकारी है। लीवर को डिटॉक्स करने के लिए सुबह-सुबह आंवला का सेवन जरूर करना चाहिए। भोजन का ठीक प्रकार से पाचन हो, आंवला भोजन को पचाने में मदद करता है। आंवला खाने से लीवर स्वस्थ रहता है। आमाशय में उचित मात्रा में पाचक रस बनते हैं। आंवला में उच्च मात्रा में फाइबर होते हैं जो कि हमारे आंतों को स्वस्थ रखने में मदद करते हैं। पेट की कब्ज को अपने रेचक गुण के कारण ये साफ कर देता है, जिससे कि पूरा का पूरा पाचन तंत्र अच्छा हो जाता है। इसलिए आंवला पेट के लिए बेहद लाभकारी फल माना जाता है। इसके प्रयोग से खट्टी डकार आना, गैस बनना, अफारा, अपच और इनडाइजेशन की सभी प्रकार की समस्याएँ ठीक हो जाती हैं। आंवला शरीर में मौजूद टॉक्सिन्स यानी कि जहरीले विषाक्त पदार्थों को बाहर निकालने में मदद करता है। आंवला प्रत्येक अंग को स्वस्थ रखने की सामर्थ्य रखता है। आंवला खाने से बालों को हेल्दी रखा जा सकता है, आंखों की रोशनी बढ़ाई जा सकती है और पूरे के पूरे शरीर को स्वस्थ रखा जा सकता है। आंवला फल को प्रातःकाल खाने से सातों धातुएं पुष्ट होती हैं। आंवला त्रिदोष नाशक है। वात पित्त कफ के असंतुलन को ये संतुलन संतुलित करता है और ठीक प्रकार से शरीर को हष्टपुष्ट बनाता है। आंवला में प्रचुर मात्रा में कैल्शियम होता है और इसे खाने से अर्थराइटिस, ऑस्टियोपोरोसिस और जोड़ों के दर्द में आराम मिलता है। आंवला खाने से आंखों को हेल्दी रखा जा सकता है या आंखों की रोशनी बढ़ाता है। यही नहीं, जिन्हें मोतियाबिंद है या कलर ब्लाइंडनेस है या कम दिखाई देता है, उन्हें आंवला का रस ज़रूर पीना चाहिए। आंवला खून में मौजूद एसिड को कम करता है। इसको खाने से दिमाग को अच्छा महसूस होता है, दिमाग को ठंडक प्रदान करता है, तनाव टेंशन को कम करता है और सबसे अच्छी बात, गहरी नींद आती है इसको खाने से। तो दोस्तों मित्रों, आपने देखा कि आंवला का एक फल प्रतिदिन खाने से हम कितना स्वास्थ्य लाभ प्राप्त कर सकते हैं। आइए आपको इसके एक दो फायदे और बताते हैं। अनियमित जीवन शैली व खुद का ध्यान न रखने के कारण हमारी माताओं और बहनों को पीरियड्स के समय में कई तरह की दिक्कतों का सामना करना पड़ता है, जैसे अनियमित पीरियड साइकिल, मतलब मासिक धर्म का समय पर न होना, पेट में अक्सर दर्द बना रहना, ज़्यादा ब्लीडिंग होना, अधिक दिनों तक ब्लीडिंग होती रहना। ऐसे में आप आंवला खाना बेहद फ़ायदेमंद माना जाता है। अगर रोज़ाना आंवला खाया जाए तो इस तरह की सभी परेशानियां महिलाओं की समाप्त हो जाती हैं। ये मौजूद इसमें पोषक तत्व जो होते हैं, विटामिन, खनिज, ये पीरियड से जुड़ी सभी प्रकार की समस्याओं से छुटकारा दिला देते हैं। अगर किसी को बांझपन की समस्या है तो प्रतिदिन इस आंवले का उसको सेवन करना चाहिए। इससे खाने से पुरुषों को शुक्राणुओं की क्रियाशीलता बढ़ती और महिलाओं का गर्भाशय स्वस्थ होता है और साथ में अंडाणु भी स्वस्थ बनते हैं। इस प्रकार से आंवला जो है कितना ही चमत्कारी फल है और इसको आप जाड़े के दिनों में ये आता है, इसको आप नियमित खाइए। दो फल रोज़ खाएंगे ना तो तीस दिनों के बाद आपको बहुत ही अच्छा अंतर दिखाई देगा।